एक दिन की बात है, एक भिखारी रेलवे स्टेशन के किनारी बैठा हुआ भीक मांग रहा था एक रुपिया दे दो बाबा, भगवान के लाम पर कुछ दे दो बाबा, एक रुपिया दे दो बाबा वो भीक मांग रहा था तो उसे कोई एक रुपए देता तो कोई उसे कुछ देता भी नहीं आज उसे भीक मांगते मांगते सारा दिन बीच जाता है तब कहीं जाकर उसे मुश्किल से दस रुपए मिलते हैं विखारी फिर भीक मांगने लगता है बिखारी भीक मांगता जा रहा था पर कोई उसे भीक नहीं दे रहा था यह नहीं कि कोई काम मांग कर ले इहीं तो बस भीक मांगने की आदत है तब ही एक आद्मी उसके पास से जा रहा होता है तब ही वो भीकारी उसे देखकर भीक मांगने लगता है एक रुपया देदो भईया सुबह से कुछ नहीं खाया वो आदमे उस भीखारी के पास जाकर रुक कर उसे भी खरी-खोटी सुनाने लगता है तुम कुछ कान क्यों नहीं करते जो भीख मांगना अच्छा लगता है जा अगवाल ने तो दो हाथ ये हैं काम करने के लिए फिर भी तुम भीख मांगते हो तुम लोगों की तो आदत है भीख मांगने जो तो हम आप भी कैसी बाते करते हो मुझे भीखारी को कौन काम देगा बोल कर तो सब चले जाते हैं पर काम कोई देता नहीं कोई नहीं देता वो आदम इस बिखारी को पैसे दिये बिना चला जाता है बिखारी फिर वही स्टेशन पर जाकर बैठ जाता है और आबाज साथ आने लगता है अगवान के नाम पर कुछ दे दे बाबा इस गरीब की दूआ लगेगी कोई दे दे बाबा सुभा से भूखा हूँ अगवान के नाम पर दे दे बाबा सुभा से कुछ नहीं खाया तब कुछ पैसे दे दो साथ कुछ पैसे दे दो वो आदमी जल्दी में था तो वो उस बिखारी को कोई जवाब नहीं देता और वहाँ से आगे जा रहा होता है तबी उसकी बेटी के स्कूल बैक से किताब निकल कर भिखारी के आगे गिर चाती है तो वो भिखारी उस लड़की की किताब उठा कर उसे देने चाता है तहाथ ये आपकी बेटी के स्कूल बैक से इंगलिज की किताब गिर गई थी आदमी बड़ी हैरानी से उस भिखारी को देखता हुआ तुम्हें कैसे पता ये एंग्लिश की किताब है साहत इस किताब पर लिखा हुआ है अंकल क्या आपको पढ़ना आता है भिखारी उस लड़की के हाथ से किताब लेकर पढ़कर सुनाने लगता है अंकल आपको तो सब पढ़ना आता है पर आप तो बिखारी हो बिखारी उस लड़की की बात सा कोई जवाब नहीं देता और चुप हो जाता है अरे हाँ बाताई में तुम तो पड़े लिखे हो फिर एक क्यों मनते हो साहब मजबूरी आदमी से क्या कुछ नहीं करा देती मेरी भी कहानी कुछ ऐसी ही है बिखारी उस आदमी को अपनी कहानी सुनाता है साहब मेरा भी एक पैवार हुआ करता था मैं मेरी माँ और पिता जी हम साथ रहते थे तक कुछ ठीक था पर एक दिन मेरे पिता जी का एक्सीडेंट हो गया जिसकी वजह से उनके दोनों हाथ चले गए अब सारा भोज मेरी मा के ऊपर आ गया और उनकी भी तबियत खराब रहने लगी थी जिसकी वजह से सारा पैसा उनके इलाज में लग गया और एक दिन फेक एक करके मेरे माबाप मुझे छोड़कर इस दुनिया से चले गए अब मेरे पास रहने के लिए ना घर था ना खाने के लिए खाना साहब ठीक न मालता तो क्या करता हम तुम पढ़े लिखे हो कोई काम कर सकते हो साहब मुझे बिखारी को कौन काम देगा तुम मेरी बेटी को टीशन पढ़ा सकते हो क्यों मजाग कर रहे हो साहब मैं सच के ना हूँ क्या तुम मेरी बेटी को टीशन पढ़ा सकते हो मैं तुम्हें उसे पढ़ाने के पैसे दूँगा बिखारी के आलकों में आसु आ जाते हैं और वो रोने लगता है और वो गरिमा को पढ़ाने के लिए हां कर देता है ठीक है, कल से तुम इस पते पर मेरी बेटी को पढ़ाने आ जाना वो आदमी बिखारी को कुछ पैसे देता है और उसके हाथ में पता देकर वहां से चला जाता है अच्छा तुम यहीं बैठो, मैं अभी अपनी बेटी करिमा को लेकर आता हूँ तब ही वो अपनी बेटी गरिमा को लेकर आता है तो रबी उसे पढ़ाने लगता है पेटा, आज मैं आपको मैठ पढ़ाऊंगा, अब तुम मैठ की किताब निकालो गरिमा इंगलिश और मैठ में काफी कमजोर थी, रवी गरिमा को पढ़ाना शुरू कर देता है इसी तरह दिन बीटने लगते हैं, गरिमा भी अब पहले से इंगलिश और मैठ में ठीक होती जा रहे थी इसी तरह गरिमा को पढ़ाते पढ़ाते एक महीना निकल जाता है, तभी मनुहर रवी के पास आकर उसे पैसे देता है ये लोग तुम्हारी महनत का एक हजार रुपया, हाँ, हाँ, ये तुम्हारी महनत की कमाई है इसी तरह रवी हर रोज गरिमा को पढ़ा था, और गरिमा भी उससे बड़े शौक से पढ़ती गरिमा दिन पर दिन पढ़ाई में होश्यार होती जा रहे थी, जिसे देखकर स्कूल की टीचर भी गरिमा की तारीफ करने लगी थी और एक दिन तो गरिमा ने सब को चौका दिया, जब वो पूरी क्लास में फरस्ट आई मनुहर रवी को बुला कर उसका धनेवाद करता है और उसे बताता है कि गरिमा क्लास में फरस्ट आई है, जिससे मनुहर उसकी फीज बढ़ा देता है इसी तरह रवी की हालत अब धीरे धीरे ठीक होती जा रहे थी, अब उसके पास गरिमा के साथ-साथ और भी बच्चे पढ़ने आने लगे थे, जिसकी वज़ह से उसकी कमाई दिन पर दिन बढ़ती जा रहे थी, और उसके पढ़ाने की दिमांड भी, एक दिन की बात है, र रवी एक और कोचिंग सेंटर खोल लेता है, जिसकी वज़ह से अब रवी की कमाई और दुगनी होने लगी थी, अब उसके किसी चीज़ से कोई कमी नहीं थी, उसके पास रहने के लिए घर, अच्छा खाना, अच्छे कपड़े सब था, एक दिन उसके दिमाग में खयाल आ जिसकी वज़त उन्हें थी, मजबूरी में मांगनी पड़ती है, उनके पास कोई रास्ता नहीं रहता थी, मांगने के सिवा, और वो लोग इस, इस कोचिंग सेंटर में आकर पढ़ा सकते हैं, उन्हें भी एक नई जंदगी शुरू करने का मौका मिल जाएगा, रवी अग जा तुमने, अब हम भिखारियों को भी काम मिल सकेगा, जिसके हमें पैसे बिलेगे, चलो चलो चल कर देखते हैं, भी या चलो चल कर देखते हैं, फिर दो चार भिखारी रवी के पास जाते हैं और उसे अपने बारे में बताते हैं, बाबु जी, क्या हमें काम मिल सकेगा, एक शक्र पर अब से तुम फिर कपी भीक नहीं माँगोगे बाबोजी तो वह में काप बिल जाएगा तो फिर हम जो भीक पाजेगे तुम अपी से काम पर आखते हो तब एक एक करके भिखारी रवी के कोचिंग सेंटर में पढ़ाने लगते हैं अब तो रवी की कमाई बहुत जादा हो गए थी अब तो वो करोणो का मालिक बन गया था फिर एक दिन बहुत ही बड़े परिवार में रवी की शादी हो जाती है और वो अपनी पत्नी के साथ हंसी खुशी रहने लगता है तभी एक दिन वो अपनी पत्नी के साथ घूमने जा रहा था तभी एक बिखाड़े उसके आगे आकर भीक माँग रहा था तो वो उसे कुछ नहीं देता तुम कुछ काम क्यों नहीं करते क्या बाबुजी आप भी कैसा मजात करते हो आपको भीक देनी है तुदू तो रह जाओ यहों से आपने उस भीकारी को पैसे क्यों नहीं दिये आज अगर मैं उसे भीक दे देता तो उसे भीक मांगने की और आदत पड़ जाती और वो कभी काम करने की सोचता ही नहीं अगर हर आग नीशी सह सोचने लगे तो एक दिन एक भी भीकारी नहीं रहेगा सही कहा आपने एक दिन की बात है रवी अपने ओफिस से घर की और आ रहा होता है तब ही रास्ते में उसे सड़क के किनारे कुछ छोटे छोटे बच्चे भीक मांगने हुए दिखाई देते हैं इन मासूम बच्चों का क्या कसूर जिनके माबाप इन्हें पैदा होते ही छोड़ देते हैं या कोई मर जाता है जिसके वज़र से इन मासूम बच्चों का बच्चपन भीक मांगने में निकल जाता है उचे उचे इन बच्चों के लिए कुछ करना चाहिए फिर रवी वहां से अपने घर चला जाता है, उसे यू परिशान देखकर रज्नी पुछती है या भात है, आप कुछ परिशान नजरा रहे हो, कोई बात है क्या फिर रवी अपनी पत्नी रज्नी को भी एक माघ रहे हैं बच्चों के बारे में बताता है मैं क्या करूँ जो इन बच्चों का बच्पन खराब ना हो क्यों न हम ऐसे बच्चों के लिए खर बनवाएं जिसमें वो रह भी सके और पढ़ाई भी कर सके हाँ, मैं कल ही एक काम शुरू करवाऊंगा जिससे इन बच्चों को कभी सिंदगी में फीक नहीं मांगनी पड़ेगी मैं इनके लिए घर और स्कूल तोनों बनवाऊंगा तो कि मैं भी कभी फिकारी